शास्त्रों में उल्लेक मिलता है कि आठ ऐसे लोग हैं जिने चिरन जीवी यानि अमर होने का वर्दान हैं इनमें से एक भगवान हनुमान भी हैं भगवान राम और सीता से वर्दान पाने के कारण हनुमान जी अमर हो गए हैं माननेताओं के अनुसार कैलाश परवत से उत्तर दिशा की ओर एक खास जगे है जहां भगवान हनुमान आज भी निवास करते हैं भगवान हनुमान के निवास थलका वर्दन कई ग्रंतों और पुराणों में भी मिलता है पुराणों के अनुसार कल्यूग में हनुमान जी गंध मादन परवत पर निवास करते हैं एक कथा के अनुसार अपने अज्यातवास के समय हिमवंत फार करके पांडव गंध मादन के पास पहुँचे थे एक बार भीम ने सहस्त्र दल कमल लेने के लिए गंध मादन परवत के वन में पहुँच गए थे वहाँ उन्होंने हनुमान जी को लेटे हुए देखा था और फिर हनुमान जी ने भीम का घमंड चूर कर दिया था शास्त्रों में बताया गया है कि गंध मादन परवत कैलाश परवत के उपतर में इस्तित है इस परवत पर महर्शी कष्चप ने तपस्या की थी इस परवत पर गंधर, किन्नरों, अपसराओं और सिद्ध रिशियों का निवास है इस परवत के शिखर पर किसी वहन से पहुँचना असंभव माना जाता है गंधमादन परवत हिमाले के कैलाश परवत से उत्तर दिशा की ओर है यह परवत कुबेर के राज्य शेत्र में था सुमेरू परवत के चारो दिशाओं में गजदंत परवत में से एक को उस काल में गंधमादन परवत कहा जाता था आज यह शेत्र तिबबत के इलाके में है इसी नाम से एक और परवत रामेश्वरम के पास भी स्थित है जहां से हनुमान जी ने समुतर पार करने के लिए छलाँ लगाई थी गंधमादन परवत पर एक मंदिर भी बना हुआ है जिसमें भगवान हनुमान के साथ ही भगवान राम आदी की भी मूर्तिया है कहते हैं इसी परवत पर भगवान शीरान अपनी वानर सेना के साथ बैठ कर युद्ध के लिए योजना बनाया करते थे कई लोगों का कहना है कि इस परवत पर भगवान राम के पैरों के निशान भी मौजूद हैं धन्यवाद फ्रेंड्स फ्रेंड्स हमारे चैनल अक्षच एंडरेटेंड्मेंट को लाइक शेयर और सबस्क्राइब करें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपने कींती सुझाव हम तक पहुचाएं धन्यवाद